गोविंदा की लेटिस्ट क्लेम ने सोशल मीडिया पर तहल का मचा दिया है जीहां गोविंदा ने ये क्लेम किया है कि हॉलिवड डिरेक्टर जेम्स कामरून ने उन्हें फिल्म अफ्तार के लिए अप्रोच किया था जिसके बाद सोशल मीडिया पर उनके खूब खिल्ली उड़ रही है बॉलिवड आक्टर गोवंदा एक लंबे समय से बड़े परदे से दूर है लेकिन हाल ही में एक शो पर गोवंदा ने कुछ ऐसा कहा जिस पर भरोसा करपाना बेहत मुश्कल हो रहा है गोवंदा ने कहा कि हॉलिवड फिल्मेकर जेम्स कैमरून ने उन्हें 2009 की ब्लॉक पस्टर फिल्म अफ़तार में एक रोल ओफर किया था इतना ही नहीं गोवंदा ने तो ये तक लेन कर लिया कि फिल्म का टाइटल अफ़तार भी उन्होंने ही कैमरून को सजेस्ट किया था गोवंदा ने अपनी बातों में कहा कैमरून चाहते थे कि मैं 410 दिनों तक अपनी बोडी पर पेंट लगा कर उनके लिए शूट करूँ मैं ऐसा नहीं कर सकता था इसलिए मैंने इस ओफर को ठुगरा दिया हैर गोवंदा ने ये तो नहीं बताया कि आखिर उन्हें कौन सा रोल ओफर किया गया था लेकिन उनकी बातों से ये लग रहा है कि उन्हें साम वर्धिंटन का रोल ओफर किया गया था अब जैसे ही गोवंदा ने ये क्लेम्स किये इस सोचल मीडिया पर उनकी खूब खिली उड़ रही है कुछ फैंस कह रहे हैं कि वो सार्कास्टिक हो रही है तो कुछ फैंस ये कह रहे हैं कि गोवंदा ने हमेशा की तरह अपने ही अंदाज में इस पूरी बात पर मजाग किया था लेकिन अब जो भी हो अब गोविंदा की बातों के जगा सोचल मीडिया पर उनका मजाग बन रहा है आपका इस पर क्या कहना है कमेंन कीजो और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल अबस्टाइब करें जो और लेकिन अबस्टाइब करें है